लीजिए दोस्तों, आज आप लोगों के सामने कई तरह से installation की हुई गैस गीज़रों की फिटिंग लेके आया हूँ, जिसमें आप देखेंगे कि अलग अलग तरीके से गैस गीज़र की फिटिंग की गई है। इसमें देखिए, इसकी फिटिंग अंदर थी, फिर हमने इसको सुराख मार के इसके पाइप को बाथरूम से बाहर निकाल लिया है। सिलेंडर भी इसके नीचे ही रखा गया है और ये काफ़ी अच्छे वर्किंग। ये देखिए, ये गैस गीज़र बाथरूम के अंदर ही था, लेकिन यहाँ पर सिलेंडर रखने के लिए जगह नहीं थी, इसलिए हमने यहाँ पे इसके टूंटी भी लगा के और इसके सिलेंडर को दूर रख दिया, ताकि कभी कोई दिक्कत आए तो सिलेंडर से कोई परेशानी ना हो। ये देखिए, वहाँ पीछे हमने सिलेंडर को रखा हुआ है और ये अच्छे तरीके से वर्क भी कर रहा है। ज़्यादातर हम देखते हैं कि इनमें कम स्पेस होने के कारण बाथरूम में गैस हो जाती है और हमें सिलेंडर जो हमेशा दूर ही रखना चाहिए ताकि कभी कोई दिक्कत भी हो जाए तो कोई परेशानी ना हो। और देखिए, वाल से वाल से हर जगह पर कनेक्शन किया हुआ हमने मेन लाइन पर वाल लगा के, जो कि आधा इंच की वाल है, जिससे हमारा गीजर को पूरा प्रेशर से पानी पानी मिलता है और प्रेशर का ही पूरा काम होता है गैस गीजर में। ये देखिए, अब यहाँ पे ये देखिए हमारा रेगुलेटर लगा के हमने सिलेंडर लगा रखा है। ये देखिए, यहाँ पर भी हमारे पॉइंट काफ़ी ऊपर थे, फिर भी यहाँ पर अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है, चल भी रहा और बंद भी हमने चेक किया हुआ है अच्छे तरीके से गीजर को। ये देखिए, दोबारा से फिर ऑन करके देखा, ये ऑन भी हो गया। हर बार लगाकर मैं ऐसे ही चेक करता हूँ साथ की साथ, ताकि हमारे लगाने के बाद कोई परेशानी ना आए मालिक को। ये देखिए, यहाँ पर इलेक्ट्रिक गीज़र की हमने जो सेटिंग की है, देखिए ये भी वॉल के साथ ही कनेक्ट किया हुआ है, ताकि गीज़र को पूरा प्रेशर का पानी मिले और प्रेशर से ही आराम से पानी और प्रेशर से अंदर जाए और आराम से निकले, जिससे गैस गीज़र में तो हमारे कभी भी चलने में दिक्कत नहीं होती और जो इलेक्ट्रिक गीज़र है उसमें हमारी राड वगैरह जलने की कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आती, क्योंकि उसके अंदर प्रेशर से पानी जाएगा, जल्दी भरेगा पानी। ये देखिए, वाल से जो ज्वाइंट किया हुआ पूरा आधा इंची, और ये पाइपें भी मो, काफ़ी मोटे गेज की लगाई हुई है, जिससे काफ़ी प्रेशर से पानी जाए।
ये देखिए यहाँ पर, और इस पर भी हमने यहाँ पर पूरे सभी मैं जो भी geyser connect कनेक्शन installation करता हूँ सभी को वाल से ही ज्वाइंट करता हूँ। ये थोड़ा हा दिखने में तो अटपटा लगता है लेकिन होता काफ़ी अच्छा है ये। ये देखिए यहाँ पर फिटिंग भी नहीं हुई थी, फिटिंग नहीं थी। फिर यहाँ पर हमने अपने पहले से लगी हुई थी ओपन पाइप। और यहाँ मैं कुछ आपको जानकारी दूंगा कि गैस कंट्रोल का होता है ये बटन हमारा, जिससे हम गैस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तकरीबन हमारा कम गैस पर ही काफ़ी अच्छा पानी हमको हीट मिल जाती है। ये हमारा जो बर्नर होते हैं वो तीन होते हैं, ये उनके लिए होता है कि हम विंटर में तीनों बर्नर जला सकते हैं और समर में हमारे दो बर्नर, जिससे हमारी गैस कम लगेगी, कम पानी गर्म आएगा। ज़्यादा गर्म हो तो हम विंटर पर तीनों बर्नर चलाएंगे जिससे पानी ज़्यादा गर्म होगा। और ये हमारा होता है वाटर कंट्रोल का, इधर वाला, ये हमारा विंटर समर, ये हमारा जो अंदर हमारे स्टोव चलता है, चूल्हा जलता है, इसके अंदर बर्नर जो होते हैं उनके लिए होता है। और ये हमारा वाटर कंट्रोल होता है। अगर हमने ज़्यादा हमेशा ही वाटर का लेवल ज़्यादा रखना चाहिए जिससे पानी अच्छे फ्लो के साथ बाहर आए। अगर हम फ्लो कम कर देंगे तो पानी ज़्यादा गर्म हो गया। देखिए हमने इसमें टुंटी से हमने पानी इसको दिया वो, और दूसरी साइड साथ में एक अलग से टुंटी लगा रखी है इसकी। इस ये ये बटन हमारा हमेशा ही पानी के कंट्रोल के लिए होता है और इसका कंट्रोल में पानी का फ्लो जो है हमेशा ही खोल के रखना ज़रूरी होता है, जिससे हमारा गीज़र अच्छी से वर्क करता है। ये बाथरूम काफ़ी पहले से फिटिंग हुई हुई थी, जिसके अंदर हमारी गर्म पानी की फिटिंग नहीं थी, इसलिए हमने इसमें ये देखिए ये देसी जुगाड़ कर रखे हैं, जिससे गीज़र लगाने के लिए हमने अपने पानी का कनेक्शन निकाल रखा है। ये देखिए सिलेंडर की पाइप भी बाहर निकाल रखी ताकि कभी कोई दिक्कत आए तो हमने बाथरूम से बाहर इस यहाँ का सिलेंडर रख रखा है, ताकि कभी कुछ दिक्कत आने पर हमारे सिलेंडर से कोई पर। ये देखिए यहाँ पर भी हमारी फिटिंग नहीं थी, काफ़ी टाइम पुरानी फिटिंग थी ये, तो हमने इस टुंटी से नीचे से पॉइंट लेकर ऊपर और साइड में ऊपर से लाके नीचे छोड़ दिया। ये देखिए इसका भी हमने सिलेंडर को बाहर रखा था, सुराख मार के पाइप को बाहर निकाल दिया था।
अन्य किसी जानकारी के लिए कमेंट ज़रूर करें।